जी हाँ दोस्तों, team india के टी ट्वेंटी फॉर्मेट के बाद वनडे की कप्तानी भी rohit sharma के हाथों सौंप दी गई है और मिशन है 2023 का वनडे वर्ल्ड कप। लेकिन ऐसे में कई सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो इस समय बेंच पर बैठे हैं, जिन पर उम्मीदें हैं कि वो वापसी करते नजर आएंगे team india में। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, rohit sharma के कप्तान बनने के बाद उनके खास दोस्त और लंबे समय से उनके साथ ओपनिंग करने वाले शिखर धवन के लिए एक उम्मीद जग गई होगी कहीं ना कहीं। धवन पहले हर सीरीज में रोहित के साथ पारी की शुरुआत करते थे, चाहे टी ट्वेंटी हो, टेस्ट हो, वनडे हो, लेकिन बाद में उन्हें अनदेखा किया जाने लगा। आपको बता दें दोस्तों कि धवन की जगह कोहली केएल राहुल को ओपन करने का मौका देने लगे, लेकिन ऐसे में राइट राइट का जो कॉम्बिनेशन है वो परफेक्ट तो बैठ रहा है, रन तो बनने हैं, लेकिन जो गब्बर पाजी का अंदाज था वो दोस्तों कहीं ना कहीं सब मिस करते नजर आ रहे हैं। हालांकि हम आपको बता दें कि राहुल मिडिल ऑर्डर में भी बेहतरीन बल्लेबाजी करते हैं। इसके अलावा वो सीमित ओवर क्रिकेट में एक विकेट कीपर के तौर पर भी फिट ही रहते हैं। ऐसे में रोहित एक बार फिर शायद धवन की टीम में वापसी करा दें। आपको बता दें इस वक्त rohit sharma के साथ शिखर, शिखर धवन की नहीं बल्कि केएल राहुल की जोड़ी काफ़ी हिट हो रही है। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के बाद से ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और फिर न्यूजीलैंड सीरीज सभी में ये दोनों बल्लेबाज कमाल का परफॉर्मेंस कर रहे हैं। यही नहीं दोस्तों, केएल राहुल को अब team india के वनडे और टी ट्वेंटी का कप्तान की भूमिका भी सौंपी जा सकती है। टी ट्वेंटी की तो सौंप दी गई है, वनडे का भी इंतजार रहेगा। लेकिन आपको बता दें कुछ महीने पहले ही तालमेल रोहित और धवन के बीच भी हुआ करता था, लेकिन मौजूदा हालातों को देखते हुए ऐसा लगता है कि टीम में धवन की वापसी काफ़ी मुश्किल है। शिखर धवन का बल्ला हमेशा से ही आईसीसी टूर्नामेंट्स में जमकर बोला है, लेकिन इस घातक बल्लेबाज को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 में खेलने का मौका नहीं दिया गया। जबकि सेलेक्टर्स का कहना है कि धवन उनकी टीम का अहम हिस्सा है, तो उन्हें न्यूजीलैंड सीरीज के खिलाफ मौका ना देना बड़े सवाल खड़े करता है। अब रोहित कप्तान बन गए हैं और यह देखना दिलचस्प होगा कि वो अपने पुराने साथी को फिर से team india में मौका देते हैं या नहीं। आईपीएल में दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेलते हुए इस सीजन, अ, शिखर धवन ने 16 मैचों में पाँच सौ सत्तासी रन बनाए थे। धीरे धीरे वो सिलेक्टर्स को कहीं ना कहीं दोस्तों अपनी ओर आकर्षित कर रहे थे, लेकिन अंत में जाके ना जाने क्या हुआ, आईपीएल की इनकी फॉर्म को इनकी नज़रों में सब खटकने लगे। अब दोस्तों ज़्यादातर युवाओं को मौका दिया जा रहा है, लेकिन ऐसे में आपकी क्या राय है, क्या शिखर धवन का ऐसे संन्यास लेना या ऐसे team india से बाहर कर देना एकदम सही, अ, कहीं ना कहीं दोस्तों फैसला सही लगता है या गलत लगता है? क्योंकि केएल राहुल बल्लेबाज तो बेहतरीन है, लेकिन मिडिल ऑर्डर में भी उतनी ही जरूरत होती है टीम को। तो क्या दोस्तों आपकी राय है, ऐसे में शिखर धवन की वापसी होनी चाहिए या नहीं? कॉमेंट्स करके जरूर बताएगा। Next9sports की रिपोर्ट।